प्रदान मेंध्री मेंदर मोधी ने खेती सुधार कानूना व्रोध परदर्शना नू लेके व्रोधी पार्टियां ते हमला बोल दियां केहा कि एना पार्टियां दा खेती सुधारां बारे वी एहू ख्याल सी पर उना चोणा दे मदी नजर एना सुधारां नू लागू करन दी हिम्मत नहीं की थी रोह तांग विच अटल टनल दे उट काटन तो बाज सुलंग काटी विच एक जन तक रैली नू संबोधन कर दियां परदान मेंध्री ने कहा कि जो खेती सुधार का नूना दा विरोध कर रहे ने ओके साना नू पिछली स्तधी विची रहन देना चौ दे हमला बोल याए तई पार्टियां हिल गईयां ने अपने संबोधन विच परदान मेंध्री ने नवी केट कानूना दे फायदयां था वी जिकर की था दुरेंदर मोधी ने कहा कि उना दी सरकार आत्तम निर्भर पारत दे टीचे ले काम कर दी रहे की उना कि नवी केट क कानुना ने महलावानों पूर्श्रां दे ब्रापर तन खा अते मौके दितेने परदान मेंध्री ने विरोधी पार्टियां दी अलोचना कर दियां किया कि सदी बदल गई पर रहना दी सोच ओही रही परदान मेंध्री ने किया कि उना दी सरकार वलों कीते के सुधारां वाक विरोध करने वाले कहते हैं कि यतास्तिती बनाये रखो पिछली सदी में जीना है जीने दो लेकिन देश आज परिवर्तन के लिए प्रतिवद्ध है और इसलिए ही कृषिक शेत्र के विकास के लिए कानूरों में एतिहासिक सुधार किया गया है और यह जो सुधार है वो उन्होंने भी पहले सोचे थे वे भी चाहते थे सोच तो उनकी भी थी हमारी भी फुल स्टॉप कॉमा के साथ वो ही है लेकिन उनमें हिम्मत की कमी थी हमारे में हिम्मत है उनके लिए चुनाव सामने थे हमारे लिए देश सामने है हमारे लिए हमारा देश का किसान सामने है हमारे लिए हमारे देश का किसान का उजवल बविश्य सामने है और इसलिए हम फैसले ले करके आगे किसान को ले जाना चाहते है Digital Conversion, digitally current ये कर दिया गया है अब salary pension जैसी अनेश हुईदाओं के लिए बार बार दप्तरों के चक्कर नहीं काटने पड़ते पहले हिमाचल के दूर सुदूर खेतरों के वहाँ से सिर्फ दस्तावेज के attestation के लिए हमारे युवासाती, retired लोग, अपसरों, नेताओं के यहाँ चक्कर काटने पड़ते थे अब दस्तावेजों के attestation के जरुवत को भी एक प्रकार से खत्म कर दिया है आप याद करिये, पहले बिजली और टेलीफोन के बिल भरने के लिए पूरा दिल लग जाता था आज ये काम अब गर बैटे पर, क्लिक पर उंगली डबाल करके कर पा रहा है अब बैंक से जुड़ी अनेक सेवाएं, जो बैंक में जाकर थी मिलती थी, वो भी अब गर बैटे ही मिलने लगी है